जिन्दगी में आप जो करना चाहते हैं वो जरूर कीजिए लेकिन ये मत सोचिए कि लोग क्या कहेंगे क्यूंकि लोग तो तब भी कुछ कहते हैं जब आप कुछ नहीं करते यहां कोई भी आपका सपना पूरा करने के लिए नहीं है हर कोई अपनी तकदीर और अपनी हकीकत बनाने में लगा है भहुत सुंदर सब्द जो एक मंदिर के दर्वाजे पर लिखा था ठोकरें खाकर भी ना संबले तो मुसाफिर का नसीब वरना पथ्रों ने तो अपना फर्ज निभा ही दिया सवाल यह नहीं है कि कितना सीखा जा सकता है बलकि सवाल यह है कि कितना भु बलकि जब वो तेयार होता है तो इस्वार खुद उसके पास आ जाते हैं जो लोग प्यार को अंधा कहते हैं क्योंकि वो जानते ही नहीं कि प्यार क्या है मेरी नजर में प्यार की ही आखे हैं बाकी सब अंधे हैं लोग दुख से बसने के लिए सुख से बसते हैं और मिर्ति से बसने के लिए जिन्दगी से बसते हैं मितरता सुध प्रेम है ये प्रेम का सर्वोच रूप है जहां कुछ भी मांगा नहीं जाता कोई सर्थ नहीं होती जहां बस देने में आनन्द आता है सचा प्यार खुशी बाटने जैसा ही है ये बदले में कुछ नहीं मांगता और नहीं किसी चीज की उम्मीद करता है मोहो के बिना दुख होता ही नहीं जब भी दुख होता मोहो से होता उस रास्ते पर मत चलो जिस पर डर तुम्हें ले जाए, बलकि उस रास्ते पर चलो जिस पर प्रेम ले जाए, उस रास्ते पर चलो जिस पर खुशी तुम्हें ले जाए अधिक से अधिक भोले कम ग्यानी और बच्चों की तरह बनिए जीवन को मजे के रूप में लेजिए क्योंकि वास्तिविक ताओं में यही जीवन है सफाई देने में और इस फ़स्ट करने में अपना कीमती समय बरवाद ना करें क्योंकि लोग वही सुनते हैं जो सुनना चाहते हैं बिना प्रेम के इंचान बस एक सरील है वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ सेयर जरूर करना अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद